हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि सिर्फ़ तीन चीज़ों से आप घर में बहुत ही टेस्टी gajar ka halwa बना सकते हैं। आपको गाजर को धोकर उसे ऊपर से छील लेना है चाकू से और फिर उसे कद्दूकस कर लेना है, जैसे मैंने कर, मैं कर रही हूँ, देख लीजिए आप वीडियो में मैंने दिखाया है, ऐसे कद्दूकस कर लेना है। फिर कढ़ाई गरम कर लेना है और उसमें दो चम्मच देसी घी मैंने यूज़ किया है। मेरे घर में मम्मी ने बनाया था देसी घी तो मैंने वही यूज़ किया। आपके पास ना हो तो फॉर्चून या फिर रिफाइंड ऑयल से भी चलेगा। अगर देसी घी हो तो बहुत टेस्टी होगा। और देसी घी डालकर फिर कद्दूकस किया हो गाजर डायरेक्ट डाल दें। ढक के पाँच मिनट पकाने के बाद उसमें दूध डालना है। दूध मैंने हाफ़ के जी लिया है। हाफ़ के जी दूध और उसमें जो मलाई आती है वो मलाई भी डाल दे, वो डालने से थोड़ी अच्छी टेस्ट आती है। फिर इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है। मीडियम फ्लेम पे पकाने से ही इसमें अच्छी स्वाद आएगी। धीरे धीरे सारा दूध अब्जॉर्ब हो जाएगा और उसमें आप इलायची भी डाल सकते हैं। मैंने इलायची, खड़ी इलायची थी, उसे मैंने चूर करके डाला है। लगभग 20 से 30 मिनट में ये पक जाएगा और ये इसे आप लच्छेदार रखना चाहते हैं तो इसे मैश ना करें। लच्छेदार नहीं बनाया तो इसलिए मैंने मैश कर लिया। ये दाल मिलाने वाली जो होती है उसी से मैंने मैश किया है। उसके बाद इसमें चीनी डालना है। चीनी मैंने छः चम्मच डाला है। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने छः चम्मच चीनी डालने के बाद ये अब पकने वाला है। ये लगभग दस मिनट के बाद ये पक चुका है और ये देखिए मेरी टेस्टी gajar ka halwa तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगी।